लेकिन cdsl ने क्या किया कि ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू depository रखने लगा और इसके कुछ चार्ज ये काटते हैं, जो कि हम देखते हैं ना वो ट्वेंटी रुपीज़ जो ब्रोकरेज कटते हैं तो उसमें से इसे चार्ज जाता है। और cdsl एक तरह से अपने भारत में duopoly है, ठीक है, C D S L and N S D L, लेकिन ज़्यादा मार्केट कैप्चर cdsl के पास है। एशिया में भी वही है और वर्ल्ड में भी बहुत अच्छी पोजीशन पे है। तो मुझे अच्छी लगती है इसीलिए क्योंकि duopoly है और जितना मार्केट में ट्रांजेक्शन होंगे शेयर्स के, इसका ट्रांजेक्शन बढ़ता रहेगा। अब आते हैं इसके revenue पे, तो 35% revenue इसके ट्रांजेक्शन चार्जेस से आते हैं एंड 16% revenue इसके डाटा चार्ज से आते हैं। तो एक तरह तो सिंपल सी चीज़ है कि ट्रांजेक्शन आने वाले समय में और बढ़ते जाएंगे, क्योंकि म्यूचुअल फंड हो या डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो तो या ऐसे सब चीज़ों में इसे फ़ायदा होंगे। डाटा चार्जेस बढ़ेंगे क्योंकि मोबाइल ऐप से काम हो रहा है, ऑनलाइन हो रहा है, तो ये भी इसको बेनिफिट मिलेगा।